Welcome back to the AGEOFDATA channel. पिछली वीडियो में हम लोगों ने आपके आ, आपको के डी के बारे में बताया था, कर्नल कर्नल डेंसिटी एस्टिमेशन के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है। और चार्ट्स मैं अभी पीछे पढ़ा ही रहा हूँ Seaborn के। तो आज जो आपका टॉपिक है वो आपका categorical plots है, वो आप लोग कैसे आ, किसी चार्ट को कैटेगरी कैटेगरी के अकॉर्डिंग प्लॉट करेंगे वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। आ, सबसे पहले तो मैं टिप्स का डेटा यूज़ करूंगा जो हम लोग पिछली वीडियोस से यूज़ करते हुए आ रहे हैं, ठीक है। ये वाला डेटा है। अब देखो इसमें कैटेगरी, दो categorical फॉर्म है, एक है आपका फीमेल और मेल, ठीक है। उसके बाद डे और अ, मतलब कि डे लंच, ये भी एक कैटेगरी है। उसके बाद सन है या नाइट, ये भी एक कैटेगरी है, ठीक है। स्मोकर भी है या नहीं, ये भी एक कैटेगरी के अंदर ही आता है, ठीक है। बाकी ये सब न्यूमेरिकल वैल्यू आप लोगों को देखने को मिल जाती हैं, लेकिन इसमें भी कैटेगरी है साइज़ में टू और थ्री, ठीक है। कैटेगरीज के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं और कैटेगरीज आपको ये है ही, ठीक है। अब देखो मेरे को एक categorical plot चार्ट प्लॉट करना है, तो सबसे पहले आप लोगों को मैं एक सेकेंड इसमें मैंने ज़रा असल नई फाइल बनाई है तो मैं ज़रा इंपोर्ट कर लेता हूँ बेसिक लाइब्रेरीज़, आपकी बेसिक लाइब्रेरीज़, हाँ आपकी नमपाई भी इंपोर्ट कर लेता हूँ, नमपाई एस, ठीक है। तो <clears throat> ये आपकी बेसिक लाइब्रेरीज आप लोग इंपोर्ट कर लेना, ठीक है। यही तीन लाइब्रेरी इंपोर्ट कर लेना। उसके बाद अब देखो Seaborn के लिए एस एन एस डॉट, अब देखो जो categorical plot है वो आप लोग डिफरेंट चार्ट्स में आप लोग बना सकते हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स बताए हैं, लेकिन ये वाला जो चार्ट है मैं आपको बार चार्ट के अकॉर्डिंग बताऊंगा। इसके बाद एक और चार्ट के थ्रू आपको लोगों को बताऊंगा ताकि समझ में आए। तो आपके पास है ये, सॉरी, बार, बार प्लॉट, ठीक है, बार प्लॉट। इसके बाद इसमें आपके पास दो पैरामीटर आएंगे, आपके पास आएगा एक्स वाई और आपका डेटा जो आप डेटा यूज़ करेंगे, लेकिन हम लोग डेटा टिप्स ही यूज़ करेंगे जो इनबिल्ट डेटा है, ठीक है। अब देखो जो आपकी एक्स की वैल्यू होगी वो आपकी होगी कैटेगरी, कहाँ गया डेटा, हाँ ये रहा। कैटेगरी जो एक्स की वैल्यू जाएगी वो आएगी कैटेगरी, तो मैं इसमें कैटेगरी ले रहा हूँ सेक्स और आ, मतलब मेल और फीमेल की कैटेगरी ले रहा हूँ। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे आपकी सेक्स। इसके बाद वाई में आप लिखेंगे ये जो categorical डेटा है ये आप किस न्यूमेरिकल वैल्यू के अगेंस्ट में इसको प्लॉट कर रहे हैं। तो जैसे मैं टोटल बिल के अगेंस्ट में इसको प्लॉट कर रहा हूँ और मैं इस चार्ट के थ्रू ये जानना चाह रहा हूँ कि किस जेंडर ने सबसे ज़्यादा बिल पे किया है या फिर जो बिजनेस में प्रॉफिट है वो किसके थ्रू आता है, मेल के थ्रू आता है या फीमेल के थ्रू आता है। तो मैं जो है टोटल बिल, टोटल इसके थ्रू आप लोगों को क्या पता लगेगा कि आ, किसका शेयर बहुत ज़्यादा है, आ, मेल का या आपका फीमेल का, ठीक है। ये हो गया आपका। इसके बाद इसको रन करो, एक second, data tips is not defined. इसको डेटा को यार आप लोग ना एक बार दोबारा से इसमें हम लोगों को इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा अपने फाइल में, बस एक सेकंड दो। ये आपका डेटा लोड करना है हम लोगों को, ठीक है। ये हो गया आपका डेटा लोड, तो मैं इसी में बताऊंगा, ठीक है। अब देखो इसको आप रन करो शिफ्ट प्लस एंटर से, तो अब देखो यहाँ पर आपको दो चार्ट दो बार मिले हैं। पहला बार है आपका मेल का, दूसरा बार आपका फीमेल का। तो नॉर्मली आप लोग इसमें देख पा रहे हो टोटल बिल, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आ गया आपका कैटेगरी सेक्स, क्योंकि मेल और फीमेल के के अकॉर्डिंग मैं सर्च कर रहा हूँ कि किसने ज़्यादा पैसा खर्च किया। तो आप इसमें जनरली देख पाओगे कि मेल सेक्शन में जो बार है वो हायर है फीमेल के अकॉर्डिंग, तो इसमें जो मेल है उसने ज़्यादा अमाउंट पे किया है, मतलब ज़्यादा प्रॉफिट देता है मेल सेक्शन आपको टोटल बिल में, ठीक है। इसके थ्रू आप लोग इस तरीके से आप लोग जो अपना विजुअलाइजेशन है वो आप लोग कर पाएंगे कैटेगरी के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब इसमें एक और चीज़ है जो आप लोगों को हेल्प करेगी, वो होती है आपका एस्टीमेट। तो अब देखो एक second, S T M A estimator equal to, अब आप इसका जो <clears throat> हाँ इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो भी आप पढ़ पाओगे। शिफ्ट प्लस टैब दबाना तो उसमें आपको नीचे ये डिस्क्रिप्शन आपको शो होने लगेगा, ठीक है। Show the point estimate and error at rectangular bar, a bar plot represent an estimate of set. चलो छोड़ो इसको, छोड़ो आप इसको, आप पढ़ लेना अगर आपको पढ़ना है तो, वैसे नॉर्मल समझो। देखो अब मुझे एस्टिमेटर यूज़ करना है, ठीक है। तो एस्टिमेटर में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें को यूज़ कर सकता हूँ एस्टिमेटर में। तो इस एग्जाम्पल में जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। अब देखो स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे यूज़ कर पाएंगे हम, N P dot S T D, आप एंटर मारो तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी आप लोग अब इसमें जो है आपको स्टैंडर्ड डेविएशन देखने को मिला है। ये वाला जो चार्ट बना है, ये बार जो बने हैं, ये स्टैंडर्ड डेविएशन के थ्रू बने हैं, ठीक है। अब देखो इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन जो यूज़ किया है मैंने, इसका क्या रीज़न है कि जब आप विजुअलाइजेशन करते हैं तो हम लोगों को थोड़ा प्रिसाइज होना पड़ता है कि एस्टीम जो जो भी आप कंपैरिजन कर रहे हो कैटेगरी के अकॉर्डिंग वो थोड़ा सा प्रिसाइज मतलब परफेक्ट हो आपका जो विजुअलाइजेशन है। उसके लिए आप लोगों को स्टैंडर्ड डेविएशन भी यूज़ करना पड़ सकता है, कभी-कभी मीन भी यूज़ करना पड़ सकता है। फॉर एग्जांपल मैं इसमें परसेंटेज और आपका मीन मीन आपका, आप मीन यूज़ करोगे तो अब मीन में देख लोगे आप, देखो आप, अब देखो मैं इसमें एक चेंज आपको डिफरेंस दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोगों का जो टोटल बिल आ रहा है वो ट्वेंटी आ रहा है कि मतलब ट्वेंटी पर आपका जो चार्ट बना है वो ट्वेंटी पर बना है जो मैन का बार है। यहीं पर आप लोग इसको चेंज कर दो, स्टैंडर्ड डेविएशन पे कर दो आप इसको N P dot S T D, तो आप देखोगे कि आपका टेन से भी नीचे आ गया बार। ठीक है, तो प्रिसाइज के आपको थोड़ा सा मतलब जो पॉइंट्स हो थोड़ा सा और प्रिसाइज जाने में हेल्प करती हैं ये चीज़ें। इसकी जगह आप लोग मीन भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एम ई एन मीन, नहीं median, M E D I N median. ठीक है, मीडियन जाओगे तो थोड़ा सा और आप लोगों को स्टैंडर्ड डेविएशन बहुत ही प्रिसाइज चला जाता है, मीडियन थोड़ा सा थोड़ा मीन से थोड़ा सा नीचे होता है, इसलिए आपको सत्रह पॉइंट पाँच के थोड़ा सा ऊपर देखने को मिल रहा है मेल चार्ट का जो बार है। ठीक है, इस तरीके से आप लोग इनको यूज़ कर पाओगे। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, शायद आपको इसमें कन्फ्यूज़न हो रही हो कि यहाँ पर एन पी डॉट मीडियन क्यों यूज़ किया है। जब भी आप कोई एस्टिमेटर ऐसा यूज़ करेंगे जिसमें आप लोगों को एन पी की मतलब नमपाई जो लाइब्रेरी है आपकी, न्यूमेरिकल वैल्यूज़ की जो लाइब्रेरी है आपकी नमपाई, उसको आप लोग यूज़ करोगे। ठीक है, जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए आप लोग एन पी का यूज़ करोगे। सम भी करना है अगर, जैसे मान लो मुझे अगर सम भी करना है, देखो सम आ गया आपका। ठीक है, मेल ने, अच्छा देखो मैं इसके थ्रू अब इसके जो एन पी डॉट सम मैंने यूज़ किया है, इससे मेरे को क्या पता लगा टोटल मेल ने कितना पैसा खर्च किया। तो आपने सम जो क्लिक कर, मतलब जो सम है टोटल सम कर दिया और आपके पास पैसे भी आ गए कि जो मेल है उसने करीब करीब शायद तैंतीस तैंतीस हो गए, तैंतीस तैंतीस सौ ही होगा मेरे ख्याल से यहाँ तक तो तैंतीस सौ के करीब पैसा खर्च किया है। वहीं फीमेल ने पंद्रह सौ से थोड़ा सा ऊपर खर्च किया है, सॉरी टोटल पंद्रह सौ ही किया है मेरे ख्याल से, यहाँ पंद्रह तो सौ तक किया है। तो इस तरीके से आप लोग इसका एस्टिमेशन का यूज़ कर पाओगे। ठीक है, एन पी आपको लाइब्रेरी लेनी पड़ेगी जब आप न्यूमेरिकल वैल्यूज़ के साथ कुछ भी करोगे, जैसे मीडियन, स्टैंडर्ड डेविएशन, सम हो गया आपका, या फिर कुछ और भी करोगे तब भी आप लोग एन पी का यूज़ करोगे। ठीक है, तो बस इतना ही है। और इसके अलावा अगर आप लोग एक और चाहो तो मैं एक चीज़ और मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, इसमें एक countplot करके दिखा देता हूँ। countplot थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है इसमें। countplot, इसमें आपको जो पैरामीटर देखने को मिलेंगे वो आपको दो ही पैरामीटर मिलेंगे। पहला आपका होगा एक्स, जिसमें आपको कैटेगरी डिफाइन करनी है, तो मैं सेक्स लेके चल रहा हूँ, मतलब कि मेल और फीमेल का लेके चल रहा हूँ। उसके बाद आपको डेटा डिफाइन करना है कि डेटा कौन सा लेके चल रहे हैं आप। मैं अपना टिप्स लेके चल रहा हूँ, ठीक है, मैंने वही डेटा लोड कराया है इसलिए मैं टिप्स लेके चल रहा हूँ। अब देखो आपके पास ये जो countplot है वो आपका प्लॉट हो जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। हम्म, कुछ इस तरीके से आपको countplot हो जाएगा, ठीक है। इसमें इन्होंने नंबर काउंट किया है मैन का कि टोटल कितने मेंस ने आपको टोटल बिल में कंट्रीब्यूट किया है और कितने फीमेल ने टोटल बिल में कंट्रीब्यूट किया है। तो इस तरीके से countplot का आप लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें दूसरा वेरी पैरामीटर जो वाई है वो डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसमें जो टोटल बिल है वही आपका वाई का जो डिफ़ॉल्ट फॉर्म है, वाई की जो डिफ़ॉल्ट फॉर्म चलेगी वो टोटल बिल ही चलेगी। तो ठीक है, बस ये दो हैं, बाकी आप स्कैटर प्लॉट वगैरह भी ट्राई इसमें कर सकते हैं, करना चाहें तो एक बार ट्राई करना, ठीक है। आजकल तो ये मतलब चैट जीपीटी वगैरह है, अगर कोड अगर आप लोगों को मतलब मतलब लिखना भी नहीं आ रहा तो एक बार वहाँ पर भी आप लोग ट्राई मार सकते हो कि भाई वहाँ पे लिख कर समझ कर भी लिख सकते हो, ठीक है। और फिर भी ना आए तो आप कमेंट कर देना, मैं स्कैटर प्लॉट भी आपको इसमें प्लॉट करके दिखा दूंगा। मैं अभी इसलिए नहीं करना चाह रहा क्योंकि ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, ठीक है। इतना टाइम नहीं है कि सारे चार्ट एकदम से प्लॉट करके दिखा दूँ, ठीक है। तो अभी इतना ही रखते हैं इसको, ठीक है। अगले टॉपिक पे बात करेंगे अब नहीं अगली वीडियो में।